और हरियाणा में विधानसभा चुनाव की सरगर्मियाँ काफी तेज हो गई है। कैबिनेट मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने congress के हरियाणा मांगे हिसाब कार्यक्रम को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। congress को सरकार के कामों को लेकर जनता के बीच जाना चाहिए, ऐसा उन्होंने कहा है।
सरगर्मियां प्रदेश में लगातार तेज हो रही हैं और ऐसे में congress ने एक नया अभियान शुरू किया है, हरियाणा मांगे हिसाब, और इसमें सरकार की कमियों को लेकर सरकार के खिलाफ लोगों के बीच congress पार्टी जाएगी और सरकार के खिलाफ प्रचार किया जाएगा। वहीं लोगों से ये बताया जाए congress सत्ता में अगर आएगी तो वो, वो किस तरह से काम करेगी। हमारे साथ प्रदेश के कृषि मंत्री कंवरपाल गुर्जर मौजूद से बात करते हैं। सर, congress ने नया अभियान शुरू किया है विधानसभा चुनाव को लेकर हरियाणा मांगे हिसाब, और सरकार से हिसाब मांगने का काम congress करेगी। congress के कार्यकर्ता इस तरह काम करेंगे इस अभियान के तहत।
देखिए, मैं इस कार्यक्रम का स्वागत करता हूं। निश्चित तौर से हिसाब मांगना चाहिए और मैं आपके चैनल के माध्यम से एक बात कहना चाहूंगा कि अगर congress से तीन गुना ज्यादा डेवलपमेंट हमने की हो तभी हमें पास करें। हम congress के बराबर की बात नहीं कह रहे, मैं तीन गुना ज्यादा की बात कह रहा। अगर तीन गुना ज्यादा कहीं भी स्टेज पे बैठ के हमारे साथ डिस्कस न करें तो अगर हम तीन गुना ज्यादा काम किया तभी हमें पास करें।
उन्होंने कहा कि इसके साथ साथ जो congress का जो संकल्प है वो भी लोगों को बताया जाएगा कि पेंशन कितनी बढ़ाई जाएगी, कितनी नौकरियां दी जाएंगी, किसानों के लिए क्या कुछ किया जाएगा, उसकी भी एक योजना उन्होंने तैयार की है कि सरकार की विफलताएं बताएंगे और congress क्या करने वाली है उसके बारे में बताएंगे।
देखिए, दस साल से congress बाहर है, अब congress से तो कुछ भी वादा करवा लो, congress सारे वादे करने तैयार है। जहां जहां congress ने चुनाव लड़े, जो जो वादे करे, किसी स्टेट में वो congress अपने वादे पूरे नहीं कर रही। हिमाचल में जो वादे किए थे वो पूरे नहीं कर रही। आम आदमी पंजाब में आई वो अपने वादे पूरे नहीं कर रही। यहाँ पे इन्होंने जब उस टाइम ये सरकार बनाई इन्होंने, तो इन्होंने कहा था चौबीस घंटे बिजली देंगे, इन्होंने कोई वादा पूरा नहीं किया। किसान के कर्जे माफ करने की बात करते हैं, कोई वादा पूरा नहीं किया। लेकिन हमने जो बात कही उसको पूरा किया। अगर चौबीस घंटे बिजली देने की बात की तो चौबीस घंटे बिजली दी हमने। अगर हमने किसान के ब्याज माफी है, हमने ग्यारह सौ करोड़ रुपए किसान के माफ करे। अगर किसान की फसल नष्ट हो जाएगी तो उसमें पंद्रह हजार रुपए देने वाली केवल हमारी सरकार है, पूरे हिंदुस्तान में कोई नहीं दे रहा, बाकी आठ दे रहे। इन्होंने अपने पूरे कार्यकाल में साढ़े ग्यारह सौ करोड़ रुपए दिए, हमने साढ़े बारह हजार करोड़ रुपए दिए। हमने पानी के बचाव के लिए ये कहा कि अगर धान की बजाय दूसरी फसल लगाएंगे तो हम सात हजार रुपए दे रहे किसान को, हम दे रहे। हमने किसान को डायरेक्ट पेमेंट उसके खाते में करके दी, उसको शक्तिशाली बनाने का काम किया। तो हमने किया काम, इन्होंने किया क्या? ये भी अपने को दो काम बता दे। हम चौदह फसलें आज खरीद रहे, तो ये भी अपने टाइम की बता दे कौन सी फसल खरीदी। और देखिए, बाजरा, कपास और सरसों, तो ये तो हमारे यहाँ की मेन फसलें हैं। जैसे हमारे यहाँ गेहूं और धान है तो उसके मुकाबले में अगर आप लगाओ तो उसके मुकाबले में 40% फसलें ये भी हैं। लेकिन जो किसान सबसे कमज़ोर था, क्योंकि उसके पास पानी नहीं था, वही बाजरा पैदा कर रहा, सरसों भी पैदा कर रहा। इन्होंने कभी उस किसान की चिंता नहीं की। उस किसान की अगर खरीद की तो हमने की खरीद।
बेरोजगारी का मुद्दा congress लगातार उठाती है और अब अपराध का मुद्दा भी congress की ओर से मुख्य तौर पर उठाया जा रहा है कि व्यवस्था, कानून व्यवस्था चरमरा गई है, रोज वारदातें हो रही हैं और सरकार अपराध को रोकने में फेल साबित हो रही है।
देखिए, अपराध वो होते हैं जब जिनको सरकार का समर्थन प्राप्त होता है। जैसे गांव के गांव जला दिए और वो गांव छोड़ के चले गए, रोज घटनाएं होती थी। ये अपराधियों को सरकार का संरक्षण होता था, शहरों में लोगों के प्लाटों पे कब्जे होते थे और उस टाइम के विधायक उनके फैसले करवाते थे और किस तरीके से करवाते सारे समाज को पता। लेकिन आज पूरे हरियाणा में एक घटना नहीं है कि किसी के प्लाट पे कब्जा होगा। आज पूरे हरियाणा में एक घटना नहीं है कि किसी गरीब आदमी के साथ ऐसी बेइंसाफी होगी कि उसका घर जला दोगे उसको उजाड़ दोगे, एक घटना नहीं है। ठीक है, छोटी घटनाएं कुछ होती हैं, अब कुछ अपराधी किस्म के लोग हैं वो करते हैं, लेकिन सरकार का पूरा सख्ताई है और जो भी लोग ऐसा काम करेंगे किसी को बख्शेंगे नहीं, ना ही अब तक बख्शा ना ही आगे बख्शेंगे।
सर, एक, एक आखिरी सवाल है कि चौधरी बिंदर सिंह ने कल बयान दिया, हालांकि पहले भाजपा में थे और अब congress में, उन्होंने कहा कि भाजपा जात धर्म की राजनीति करती है, लोगों को अपने साथ जोड़ नहीं पाई काम के मुद्दे पर और अपनी विचारधारा जो है वो थोपने में लगी हुई है।
देखिए, हम तीसरी बार सरकार बना रहे केंद्र में, वो कह रहे हम जोड़ नहीं पाए। आम हरियाणा में भी तीसरी बार का बार सरकार बनाने दे रहे, तो वो कह रहा, तो वो वीरेंद्र सिंह, जिस टाइम वीरेंद्र सिंह ने बीजेपी छोड़ी ना, तो आप याद करो मैंने स्वागत किया था उसका। मैंने कहा बहुत अच्छा किया कि वीरेंद्र सिंह ने पार्टी छोड़ दी, क्योंकि वीरेंद्र सिंह जी हमारे विचार के थे, वो बिना बात की वैसे ही कर दे कि भाई मेरा तो बहुत सम्मान दिया, ये किया वो किया, सारी बातें करते थे, क्योंकि यहाँ सब चीज़ें मिल रही थी। अब छोड़ दिया तो बुराई करेंगे, लेकिन मेरे पास उसकी बुराई का कोई फर्क नहीं पड़ता। ऐसे लोग जो ऐसे ही बदलते रहते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। और अभी पता चल जाएगा, चुनाव लड़ेगा ना, अभी पता चल जाएगा सारी राजनीति का।
शुक्रिया सर। तो ये थे प्रदेश के कृषि मंत्री कंवरपाल गुर्जर, जिन्होंने congress के हरियाणा मांगे हिसाब कार्यक्रम को लेकर कहा कि भाजपा सरकार ने congress सरकार के मुकाबले तीन गुना से ज़्यादा काम किया है और अगर इससे कम काम किया हो तो वो congress की बात को ऊपर मानेंगे, लेकिन congress जितने जितना काम किया था पिछले दस सालों में उसके मुकाबले अभी तक भाजपा सरकार तीन गुना से भी ज़्यादा काम प्रदेश में कर चुकी है। वीडियो जर्नलिस्ट राहुल दीवान के साथ विजय राणा, जी मीडिया, चंडीगढ़।